हेलो एवरीवन, लास्ट क्लास के अंदर हमने आर्चिगोनियम का एंड एंथ्रीडियम का स्ट्रक्चर एंड डेवलपमेंट पढ़ लिया था। देन कैसे फर्टिलाइजेशन होता है, किस तरह से जाइगोट का जर्मिनेशन होता है, ये सब हम लास्ट क्लासेस में पढ़ चुके हैं। जाइगोट के जर्मिनेशन के बाद क्या बनता है? जाइगोट के जर्मिनेशन के बाद स्पोरोफाइट बनता है। स्पोरोफाइट Riccia के अंदर कैप्सूल की सिर्फ आपको कैप्सूल लाइक स्ट्रक्चर में दिखाई देगा। कैप्सूल क्या होता है? कैप्सूल Riccia में आपको इस तरह से दिखाई देगा। Riccia के अंदर कैप्सूल सिर्फ और सिर्फ एक राउंड राउंड स्ट्रक्चर की फॉर्म में दिखाई देता है, जो कि इसकी डॉर्सल सरफेस पे, ये अगर थैलस मानते हैं तो थैलस की मिड रिब पर डॉर्सल सरफेस पे आपको इस तरह से राउंड राउंड स्ट्रक्चर दिखाई देगा। और ये जो राउंड स्ट्रक्चर है, ये अपर वाला, इसको आप कैप्सूल कहेंगे, यानी कि ये होता है Riccia के अंदर कैप्सूल। और स्पोरोफाइट Riccia में सिर्फ और सिर्फ कैप्सूल से डिनोटेड होता है, यानी कि आप इसमें जब बात करेंगे तो सिर्फ और सिर्फ कैप्सूल ही दिखाई देगा। लेकिन जब हम बात करते हैं मार्केंशिया की, तो मार्केंशिया के अंदर आपको इस तरह से फुट, सीटा और कैप्सूल, ये जो ऊपर वाला रीजन है ये है इसका कैप्सूल, ये जो है ये है seta and then foot. So Marchantia के अंदर, यानी कि जैसे जैसे आप हायर ब्रायोफाइट्स की तरफ जाते जाएंगे आपको स्पोरोफाइट के स्ट्रक्चर में डिफरेंशिएशन दिखता जाएगा। लेकिन Riccia एक लोअर मोस्ट ब्रायोफाइट है तो इसमें सिर्फ और सिर्फ कैप्सूल दिखाई देता है, जो कि ये है इसका स्ट्रक्चर। सो, अब हम बात करते हैं कि और क्या स्पेशल करेक्टर है स्पोरोफाइट के। सो फर्स्ट ऑफ ऑल ये कैप्सूल से डिनोट होता है। सेकेंड चीज, फुट और सीटा एब्सेंट होते हैं। कैप्सूल से डिनोट होता है, फुट और सीटा एब्सेंट होते हैं। थर्ड कि ये एम्बेडेड रहता है थैलस के अंदर। जब आप गैमेटोफाइट की बात करते हैं तो गैमेटोफाइट में ये एम्बेडेड फॉर्म में दिखाई देता है आपको। जैसा कि मैंने बताया था कि जो Riccia है, जो भी ब्रायोफाइट्स हैं, उनकी मिड रिब पर रिप्रोडक्टिव ऑर्गन एम्बेडेड दिखाई देते हैं डॉर्सल सरफेस पर। तो उसी तरह से क्योंकि ये आर्चिगोनियम के अंदर डेवलप होगा, क्योंकि स्पोरोफाइट एक सेमी पैरासिटिक नेचर का होता है जो गैमेटोफाइट पर डिपेंड रहता है न्यूट्रिशन के लिए, इसलिए ये एम्बेडेड स्ट्रक्चर होता है। नॉन ग्रीन है, जो कि फूड के लिए किस पर डिपेंड, नॉन ग्रीन है तभी तो ये अपना फूड नहीं बना पा रहा है, इसलिए ये गैमेटोफाइट फूड के लिए डिपेंड होता है। अब स्पोरोफाइट के अंदर जो स्पोरोफाइट था उसके अंदर क्या सेल्स थी? स्पोर मदर सेल, जिन्हें स्पोरोसाइट्स कहा जा रहा था। स्पोरोसाइट से क्या बन रही थी? स्पोरोसाइट से स्पोर्स बन रहे थे। सो इस ये लाइन यही डिनोट कर रही है कि इसके पास स्पोरोसाइट यानी कि स्पोर मदर सेल या फिर स्पोरोसाइट्स प्रेजेंट होती हैं, जिनसे कि स्पोर का फॉर्मेशन होता है, जो कि मियोसिस के थ्रू होता है, जिससे कि हैप्लोइड स्पोर्स बनते हैं। इसके अलावा आपको इसके चारों तरफ एक जैकेट दिखाई देती है, जैकेट डबल लेयर होती है और उससे बाहर की साइड में आपको कैलिप्ट्रा दिखाई देती है, जो कि कैलिप्ट्रा आर्चिगोनियम की जैकेट में डिवीज़न से, पेरिक्लाइनल डिवीज़न से बनती है। आर्चिगोनियम के जैकेट में जब पेरिक्लाइनल डिवीज़न होता है तो उससे कैलिप्ट्रा बनती है और आगे जाकर जो स्पोरोफाइट है वो खुद की जैकेट का फॉर्मेशन करता है। सो आप ऐसे कह सकते हैं कि जो स्पोरोफाइट है, जो कैप्सूल है, उसके पास चार लेयर हैं प्रोटेक्टिव, जिनमें से जो आउटर वाली दो हैं उन्हें कैलिप्ट्रा कहा गया, इनर वाली को जैकेट कहा गया। इसका स्ट्रक्चर हम आगे डायग्राम के से देख लेंगे तो आपको इजी समझ में आएगा। अभी ये थ्योरी है तो इस थ्योरी को मैं आपको जस्ट समझा रही हूँ ताकि आप उन चीज़ों को रिकॉल कर पाएँ और डायग्राम से अच्छे समझ पाएँ। अब जो स्पोर मदर सेल है उनके अंदर डिवीज़न होता है। डिवीज़न कैसा होता है? जैसा कि मैंने आपको जब लास्ट क्लास में बताया था कि इनके अंदर मियोसिस होता है और मियोसिस से क्या बनते हैं? स्पोर्स बनते हैं। मियोसिस से हमेशा अर्धसूत्री विभाजन से जो नंबर ऑफ होता है वो हैप्लोइड हो जाता है। तो यहाँ पर हैप्लोइड स्पोर बनते हैं जो कि टेट्राहाइड्रल होते हैं। अब ये जो स्पोरोफाइट है, ये sporophyte calyptra, single layer calyptra बाहर की साइड होती है और उससे जस्ट अंदर क्या था, दो लेयर जो कि जैकेट का फॉर्मेशन करती हैं। सो, आप अब आप इसका स्ट्रक्चर देखेंगे कि किस तरह से ये जो सब है इस आपको उसके कैप्सूल में दिखाई देता है। इसे आप कुछ इस तरह समझ सकते हैं कि ये हो गया स्पोरोफाइट, इसके बाहर की साइड में क्या थी जैकेट, ये इसकी जैकेट सेल्स है जो कि डबल लेयर है। इसके बाद में इसके बाहर साइड में कैलिप्ट्रा थी, ये है इसकी कैलिप्ट्रा। सो, इस तरह से जब इमेच्योर स्पोरोफाइट होता है तो ये चार प्रोटेक्टिव लेयर को कंटेन करके रखता है। लेकिन जैसे जैसे धीरे धीरे स्पोरोफाइट के अंदर जो स्पोरोसाइट्स थी, यानी कि जो स्पोर मदर सेल्स थी, उनके अंदर मियोसिस होता है और स्पोर बनने लगते हैं। और जब स्पोर्स भी मैच्योर हो जाते हैं तब इसकी जो ये आउटर लेयर है कैलिप्ट्रा, सिर्फ और सिर्फ यही एक सिंगल लेयर बचती है। बाकी की जो तीन लेयर हैं, कैलिप्ट्रा की भी एक लेयर और बाकी की जैकेट की भी दो लेयर, वाटर को अब्जॉर्ब करके धीरे धीरे डिसइंटीग्रेट हो जाती हैं, यानी कि वो टाइम के साथ साथ ख़त्म होती जाती हैं। तो ये जो सिक्स्थ पॉइंट है ये यही कह रहा है कि फॉर्मेशन स्पोर से बनने से पहले पहले ही जो स्पोरोगोनियम है उसकी जो इनर लेयर है वो डिजॉल्व हो जाती है, सिर्फ और सिर्फ एक single layer calyptra outer side में प्रेजेंट रहती है। तो यही चीज़ आपको ध्यान रखनी है। अब आप डायग्राम के थ्रू से और अच्छे समझ लेंगे। चलिए डायग्राम की बात करते हैं। ये डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है, इसके अंदर आपको एक क्या दिख रहा है, देखो फर्स्ट ऑफ ऑल ये है स्पोरोफाइट। जैसा कि बताया था कि इसके अंदर क्या होता है, सिर्फ और सिर्फ एक कैप्सूल होता है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ आपको इस तरह से राउंड राउंड स्ट्रक्चर दिखेगा। ये कैप्सूल एक बॉल लाइक स्ट्रक्चर, इसके अंदर ना आपको फुट दिख रहा है ना सीटा दिख रहा है, लेकिन मार्केंसिया में आपको फुट सीटा दिखाई देता है।
अब ये जो कैप्सूल है, ये कैप्सूल की फोर लेयर्स थी। जैसा कि बताया था कि आउटर वाली जो थी दो, उन्हें कहा था कैलिप्ट्रा और फिर इसके बाद में इसकी खुद की जैकेट थी। टाइम के साथ साथ जब टाइम होता जाता है, यानी कि जब स्पोर्ट्स मैच्योर होते जाते हैं, स्पोर टेट्राड बन गए, बिल्कुल स्पोर मैच्योर हो गए, जर्मिनेट होकर न्यू गैमेटोफिटिक थैलस को बना पाएँगे, तब इसकी कैलिप्ट्रा की इनर लेयर और जैकेट खुद, मतलब जैकेट की खुद की जो दो लेयर थी वो डिसइंटीग्रेट हो जाती हैं वाटर को अब्जॉर्ब करके। तो जो एक मैच्योर स्पोरोफाइट की बात करें जिसके पास मैच्योर स्पोर्स हैं, स्पोर टेट्राड हैं, उसके पास सिर्फ और सिर्फ सिंगल लेयर कैलिप्ट्रा बचती है। तो ये हो गया स्पोरोफाइट का स्ट्रक्चर Riccia के अंदर। अब इसकी स्पोर किस फॉर्म में अरेंज होते हैं? टेट्राहाइड्रली, इस तरह से आपको दिख रहा है टेट्राहाइड्रल अरेंज है, तीन आगे साइड एक पीछे साइड में, और ये चार इसकी यानी कि कितने कंटेन कर रहा है एक टेट्राहाइड्रल, चार स्पोर्स को। जब हम एक स्पोर की बात करते हैं तो कुछ इस तरह से दिखाई देता है। अंदर वाली सबसे इनर वाली जो उसकी खुद की वॉल है उसे बोलते हैं एंडोस्पोरियम, आउटर वाली को एक्सोस्पोरियम, एक न्यूक्लियस को कंटेन करके रखता है। इन दोनों के बीच में एक मीजोस्पोरियम होती है, यानी कि आप ऐसे मान लीजिए कि इसके पास तीन लेयर है, मतलब तीन वॉल कवर है ये, आउटर वाली एक्सो, सबसे अंदर वाली एंडो और बीच की मीजो। चलिए अब इसका जर्मिनेशन कैसे होता है ये सब हम पढ़ेंगे। हाँ, इससे पहले कुछ पॉइंट्स और ये कि जब हम मार्केंशिया की बात करते हैं तो मार्केंशिया में इलेटर्स नामक स्ट्रक्चर आपको दिखाई देंगे। जैसा कि मैंने आपको उस समय बताया था जब हम लास्ट क्लासेस में बात कर रहे थे कि इलेटर्स क्या होते हैं। इलेटर्स इस तरह से आपको टेट्राहाइड्रल स्ट्रक्चर दिखाई देते हैं। ये टेट्राहाइड्रल स्ट्रक्चर कैसे होते हैं? सॉरी, इलेटर्स आपको इस तरह से स्पाइरल स्ट्रक्चर दिखाई देते हैं जो कि स्पोर्स जो हैं टेट्राहाइड्रल उनके बीच बीच में प्रेजेंट होते हैं। इस तरह से आपको इलेटर्स दिखाई देते हैं जिनके ऊपर स्पाइरल थिकनिंग होती है। और ये क्या काम करते हैं? ये हाइग्रोस्कोपिक होते हैं नेचर में, हाइग्रोस्कोपिक होते हैं नेचर में, यानी कि वाटर को अब्जॉर्ब करके स्पोर्स को हाइड्रेटेड रखते हैं, न्यूट्रिशन प्रोवाइड करते हैं। अब इसके बाद जो मेन पॉइंट है वो ये है कि जो आर्चोगोनियम है, मतलब जो आर्चिगोनियम है, जो फीमेल रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है, उसकी नेक धीरे धीरे करके डिसइंटीग्रेट हो जाती है। अब स्पोर्स का स्ट्रक्चर, सो आपको स्पोरोफाइट के अंदर सिर्फ और सिर्फ इतना याद रखना है कि स्पोरोफाइट कैप्सूल से रिप्रेजेंट होता है, यानी कि सिर्फ और सिर्फ एक राउंड स्ट्रक्चर होता है कैप्सूल, जो कि स्टार्टिंग में फोर लेयर को कंटेन करता है, लेकिन जब मैच्योर स्पोर होते हैं जो कि मियोसिस से बनते हैं, स्पोरोसाइट में जब मियोसिस होता है तो उससे स्पोर बनते हैं, तब सिर्फ और सिर्फ एक सिंगल लेयर कैलिप्ट्रा बचती है, बाकी तीन लेयर डिसइंटीग्रेट हो जाती है, इलाइटर्स एब्सेंट होते हैं, फुट और सीटा एब्सेंट होते हैं। हम इसे कंपैरिजन करके पढ़ रहे हैं मार्केंशिया से, इसलिए यहाँ पे आप इलेटर्स एंड फुट सीटा की बात करें। अगर आप मार्केंशिया से कंपेयर नहीं करते हैं तो जो आपके पास पॉइंट्स हैं आप उन्हें दिमाग में रख सकते हैं। अब स्पोर्ट्स की बात करें तो सिंपल सी राउंडेड है, कैसा है, थिक है, कंसिस्ट कर रहा है सब चार ले मतलब तीन लेयर को आउटर मोस्ट को कह रहे हैं एक्सोस्पोरियम मिडल को कह रहे हैं मीजो और सबसे इनर वाली को कह रहे हैं एंडोस्पोरियम। जो आउटर वाली है एक्सो वो स्क्लेप्टर्ड है, यानी कि वो ऐसे उभार और उसके ऊपर स्ट्रक्चर बने हुए हैं। यूनिसेलुलर है, यूनिन्यूक्लिएट है, साइटोप्लाज्म प्रेजेंट है जिसके अंदर ऑयल ग्लोब्यूल्स हैं और ये स्पोर के जर्मिनेट से गैमेटोफाइट बनता है। सो इस तरह से स्पोर का स्ट्रक्चर भी आपको बता चुकी हूँ। अब कि ये कैसे स्पोर जर्मिनेट होता है, तो ये जो स्पोर है, ये स्कल्पचर आपको दिख रहा है कि इस पर कोई ना कोई आकृतियाँ बनी हुई हैं। अब इस स्पोरोफाइट जो स्पोर है, इस स्पोर के पास में एक पोर है, पोर यानी कि एक छेद है, जैसे कि हम पोलन्स में पढ़ते हैं, पोलन्स के पास भी एक्साइन और इंटाइन होती है, उसी तरह से स्पोर के पास भी एक मतलब एक्सो, एंडो और मीजो है। अब इसके पास भी जैसे पोलन के अंदर पास में जर्म पोर होता है, वैसे ही स्पोर के पास में भी एक पोर है, उस पोर से जर्म ट्यूब निकलती है, यानी कि जब ये वाटर को अब्जॉर्ब करता है ये, तब ये जर्म ट्यूब को फॉर्मेशन करता है। ये जर्म ट्यूब इस तरह से उस जर्म पोर से बाहर आती है। अब इसके अंदर फर्स्ट ट्रांसवर्स डिवीजन होता है। फर्स्ट ट्रांसवर्स डिवीजन होने से दो सेल्स बनती हैं। कैसी बन रही हैं दो सेल्स? एक अपर साइड में और एक लोअर साइड में। अब इसके अंदर दो वर्टिकल डिवीजन होते हैं एक दूसरे के 90 डिग्री पे, जिससे कि टोटल नंबर ऑफ सेल्स कितना हो जाता है, एट सेल्स हो जाती हैं, जो कि फोर फोर के टायर में अरेंज रहती हैं, ये फोर और ये फोर। ये फोर वाली राइट साइड की लोब बनाएंगे और इस तरह से ये जो अपर वाला जो पोर्शन है ये न्यू थैलस को फॉर्मेशन कर देता है। तो आपको ये इस तरह से जर्मिनेट होता दिख रहा है कि कैसे ये जर्म पो जर्म पोर से जर्म ट्यूब निकल कर डिवाइड होकर वन ट्रांसवर्स एंड दो वर्टिकल डिवीजन से एट लेयर बन गई, जिसमें से जो फोर हैं और ये जो फोर फोर की टायर में डिफ्रेंशिएटेड होंगी, जो कि आगे जाके थैलस का फॉर्मेशन करेंगी। इसे हम और अच्छे से समझने के लिए एक फ्लो चार्ट के थ्रू समझना की कोशिश करते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। चलिए अब जर्मिनेशन ऑफ स्पोर्स पढ़ते हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल क्या होता है कि जो स्पोर है उसको जर्मिनेशन के लिए क्या चाहिए, लाइट और लो टेम्परेचर चाहिए होता है, ठीक है। अब ये जब जर्मिनेशन करना होगा इसे, तब क्या होगा कि ये जो स्पोर है, ये स्पोर ये स्पोर जर्म पोर से बाहर आएगा, जर्म ट्यूब का फॉर्मेशन करेगा और इसके अंदर क्या होगा, एक ट्रांसवर्स डिवीज़न होगा एंड दो वर्टिकल डिवीज़न होंगे, जिससे कि एट सेल्स बनेंगी। और ये एट सेल्स, ये एट सेल्स चार चार के टायर में अपने आप को अरेंज कर लेंगी।
यानी कि फोर फोर की टायर में, फोर सेल ऊपर साइड में इस तरह से और फोर सेल नीचे साइड में, ठीक है। अब ये जो लो अपर वाली फोर सेल्स हैं, यानी कि फोर सेल्स का जो अपर वाला टायर है, इससे थैलस का फॉर्मेशन होगा एपिकल साइड। ये जो लोब थी इसका जो एपिकल वाला पोर्शन है, इनसे ये फोर सेल्स बनेंगी, और जो ये लोअर वाली जो फोर सेल्स हैं इनसे राइजॉइड्स और जो बाकी का थैलस है इसका फॉर्मेशन होगा। इस तरह से आप इसे इस फ्लो चार्ट के थ्रू समझ सकते हैं। सो टोटल कंक्लूजन ये है कि ये पूरा जो फ्लो चार्ट है ये स्पोर के जर्मिनेशन को बता रहा है। इसका पीडीएफ मैं आपको प्रोवाइड कर चुकी हूँ, लेकिन यहाँ से आप समझ सकते हैं इसे। सेकेंड चीज़ ये है कि ये जो थैलस है, अब इस स्पोर के फॉर्मेशन से जो गैमेटोफिटिक थैलस बना है वो कैसा होगा नेचर में, वो हैप्लोइड होगा नेचर में। हैप्लोइड का मतलब क्यों होगा, क्योंकि जो स्पोर्स हैं वो मियोसिस से बने हैं। सो, जो आगे गैमेटोफाइट बनेगा वो हैप्लोइड बनेगा। अब इसके बाद में जर्मिनेशन स्पोर्स का ख़त्म होता है, यानी कि हमने कहाँ तक पढ़ लिया, हमने ऑल ओवर उसका life cycle पढ़ लिया है Riccia का। अब हम किस तरह से इसे एज अ फ्लो चार्ट की फॉर्म में समझा सकते हैं, इसे समझ लेते हैं कि सबसे पहले बात करते हैं Riccia का गैमेटोफाइट, यानी कि Riccia के गैमेटोफाइट से स्टार्ट करते हैं। तो जो Riccia का गैमेटोफाइट है ये कैसा होता है, ये या तो होमोथैलिक हो सकता है या हेट्रोथैलिक हो सकता है, यानी कि होमो या हेटेरोथैलिक हो सकता है। होमोथैलिक में दोनों ही, यानी कि जो रिप्रोडक्टिव ऑर्गन है एंथ्रीडियम एंड आर्चिगोनियम एक पर, और जब हेट्रो होगा तो अलग-अलग पे होंगे। एंथ्रीडियम से बन जाएंगे एंथ्रोजॉइड्स और आर्चिगोनियम से बन जाएगा एग। इन दोनों के फ्यूजन से, फर्टिलाइजेशन से क्या बनेगा, जायगोट, जो कि कैसा होगा, डिप्लॉइड होगा। अब ये डिप्लॉइड जायगोट जर्मिनेशन करके क्या बनाएगा, स्पोरोफाइट बनाएगा, और ये स्पोरोफाइट खुद भी अभी डिप्लॉइड होगा नेचर में। जब ये स्पोरोफाइट आगे डेवलप होगा तो इससे स्पोरोगोनियम बनेगा, यानी कि जो स्पोरेंजिया थी वो बनेगी, और वो स्पोरेंजिया कैसी होगी, वो भी डिप्लॉइड होगी, और उसके अंदर अब बनेंगी स्पोरोसाइट मदर सेल। इसके अंदर क्या प्रेजेंट होता है, S M C, sporocyte mother cell, ठीक है। अब ये एस एम सी क्या बनाएंगी, स्पोर्स को बनाएंगी, और ये स्पोर्स किससे बनते हैं, ये स्पोर्स बनते हैं मियोसिस के थ्रू। यहाँ पर क्या हुआ, मियोसिस हुआ, जिससे कि ये जो स्पोर्स बने वो कैसे हो गए, हैप्लोइड होंगे। अब इनके जर्मिनेशन से वापस से Riccia का एक न्यू थैलस बन जाएगा, और वो कैसा है, गैमेटोफिटिक है नेचर में, यानी कि ये हैप्लोइड होगा। सो, इस तरह से Riccia का जो सेक्सुअल रिप्रोडक्शन है कंप्लीट होता है। लेकिन जब हम वेजिटेटिव रिप्रोडक्शन की बात करते हैं तो वो होता है फ्रेगमेंटेशन के थ्रू, और एपिकल नॉच उसकी खुद जब फेवरेबल कंडीशन में जर्मिनेट होती है तब वो फॉर्मेशन करती है। इसके अलावा ये एक परसिस्टिंग बड की तरह काम करती है, यानी चीरकालिक संरचना की तरह काम करती है। एडवेंटिशियस बड्स का फॉर्मेशन होता है, एडवेंटिशियस ब्रांचेस। इसके अलावा ये जो थैलस है ये खुद फ्रेगमेंटेड होके बना सकता है। सो, इस तरह से Riccia में जर्मिनेशन होता है। अब आपके Riccia का टॉपिक कंप्लीट होता है। अगर अभी भी कोई क्यूरी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। टिल then learn करते रहिए, समझते रहिए और अब हम नेक्स्ट टॉपिक में मार्किन से स्टार्ट करेंगे। So thank you.